राजौरी में आतंकियों के साथ मुठभेड़ में कांगड़ा के जवान शहीद हुए थे। कांगड़ा के शहीद जवान अरविंद कुमार का पार्थिव शरीर उनके पैतृक गांव पहुंच गया है। सूरी मरू में उनका पार्थिव शरीर पहुंचाया गया है। अंतिम विदाई में सैकड़ों की संख्या में लोग शामिल हुए। पूरे सैनिक और राजकीय सम्मान के साथ कांगड़ा के शहीद को अंतिम विदाई दी गई। मौके पर पहुंचे डी सी कांगड़ा डॉक्टर निपुण जिंदल ने उन्हें श्रद्धांजलि पेश की। वहीं विधायक सुलह विपिन परमार भी यहां पहुंचे। राजौरी में दहशतगर्दों से मुठभेड़ में शहीद हुए अरविंद कुमार की आखिरी रसूमात अदा कर दी गई। उन्हें पूरे राजकीय सम्मान के साथ आखिरी विदाई दी गई। परिवार और पूरे प्रदेश में, साथ ही पूरे देश में भी मातम का माहौल है। ये कांगड़ा से आप तस्वीरें देख रहे हैं। शहीद अरविंद कुमार के जस्द खाकी को, उनके पार्थिव शरीर को उनके गृह जिले में लाया गया और फिर उन्हें पूरे राजकीय सम्मान के साथ आखिरी विदाई दी गई। तस्वीरें कांगड़ा से देख रहे हैं आप अपने टी वी स्क्रीन पर। शहीद अरविंद को आखिरी विदाई दी गई। यहाँ राजौरी में आतंकियों के साथ मुठभेड़ में भारत के पांच जवान शहीद हो गए थे। मनोज धीमान हमारे साथी बने हुए हमारे साथ। मनोज, ये रुला देने वाली तस्वीरें हम अपने दर्शकों तक पहुंचा रहे हैं। कांगड़ा से शहीद जवान का पार्थिव शरीर यहां लाया गया, उन्हें पूरे राजकीय सम्मान के साथ आखिरी विदाई दी गई। शहीद अरविंद कुमार की आखिरी रसूमात में कौन कौन लोग शामिल हुए, किस तरह से उन्हें आखिरी विदाई दी गई, मनोज जरा तफसील से बताएं।
मुमताज, देखिए, राजौरी में जो एनकाउंटर हुआ था उसमें कांगड़ा के जवान शहीद हुए थे। अरविंद जो है उस उन्होंने शहादत को गले लगाया था और कल सुबह से ही जो है उनके पार्थिव देह पहुंचने का इंतजार किया जा रहा था। आज सुबह छह बजे के करीब जो है वो उनका पार्थिव शरीर उनके घर पहुंचाया गया। जब उनका घर के अंदर जो है वो जैसे ही शव को पहुंचाया गया तो चीखो पुकार से पूरा गांव गूंज उठा और घर का माहौल गमगीन और होता चला गया। हालांकि देखने वाला मंजर था, रुला देने वाली तस्वीरें ये हैं कि दो साल की बेटी है, वो बेटी भी अपने पिता को देख नहीं पा रही थी, निहार नहीं पा रही थी। साथ ही साथ जो पत्नी है उसकी हालत इतनी गंभीर हो चुकी है कि वो अपने पति का इस दुनिया से जाने का गम हमेशा के लिए नहीं भुला पाएगी। हालांकि वक्त जो था वो वक्त दस बजे तक उनका शव जो है वो घर में रखा जाना था, लेकिन खराब मौसम के चलते जो है वो उनका शव घर पहुंचाया गया। घर पहुंचाने के बाद जो है अंतिम दर्शनों के लिए उनका शव रखा गया। जो पत्नी है, माँ है, उनका बेहद बुरा हाल है। और खास बात तो ये है कि उनके पिता जो है वो स्वस्थ नहीं है, वो अपनी मानसिकता खो बैठे हैं। उनको अभी तक नहीं बताया गया था कि उनके बेटे की जो है वो शहादत हो चुकी है और आज जब उन्हें पता चला तो उनका भी बुरा हाल था। वहीं शहीद अरविंद कुमार को जो है श्रद्धांजलि देने के लिए जो है सरकार की तरफ से मंत्री कृषि मंत्री चंद्र कुमार वहां पहुंचे, सी पी एस आशीष बुटेल वहां पहुंचे, साथ ही विपक्ष के विधायक जो पूर्व में विधानसभा अध्यक्ष रह चुके हैं विपिन सिंह परमार, वो वहां पहुंचे। उन्होंने वहां श्रद्धांजलि दी है, परिवार को ढांढस बंधाने का जो है वो पूरा पूरा प्रयास किया है। अब उनका पार्थिव शरीर जो है घर से निकालकर अंतिम संस्कार स्थल जो है वहां तक पहुंचाया जा रहा है। बाई रोड जो है उनको लाया जा रहा है, क्योंकि काफी दूर जो है उनका वो शमशान घाट है जहां पर उनका अंतिम संस्कार जो है वो राजकीय सम्मान के साथ होना है, वहां पर उनका पार्थिव शरीर लाया जा रहा है। तो ऐसे में मुमताज देखिए, ये ऐसा एक पल होता है जिस पल में शायद ही कोई आंख हो जो नम ना हो जाए। हालांकि हजारों की तादाद में जो है वो लोगों ने नम आंखों से श्रद्धांजलि उनको अपने घर से जो है वो दी है। और इस वक्त हम जो है जो घटना आपका शमशान घाट है जहां अंतिम संस्कार किया जाना है वहां पर मौजूद है और वहां पर महिलाएं भी इस वक्त शहीद अरविंद कुमार को श्रद्धांजलि देने के लिए पहुंच चुकी हैं।
हम्म
कुछ देर के बाद जो है वो राजकीय सम्मान के साथ इनको अंतिम विदाई दी जाएगी, इनका पंचतत्व में ये विलीन होने होंगे।
जी हम्म
तो उस वक्त के सारे मंजर को देखने के लिए जो है वो गांव के छोटे बच्चे से लेकर बुजुर्ग तक जो है वो शमशान घाट पहुंच चुका है।
जी जी ठीक है मनोज, हम फिर आपसे अपडेट लेंगे।
और इंतजार ये है कि।
आपका बेहद शुक्रिया मनोज इन तमाम अपडेट्स के लिए। तो कांगड़ा से तस्वीरें देख रहे हैं आप, हम अपने दर्शकों तक ये तस्वीरें पहुंचा रहे हैं। शहीद अरविंद कुमार के पार्थिव शरीर को उनके गृह जिले लाया गया है और अब उन्हें आखिरी विदाई दी जा रही है।